हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टॉक मार्केट 09 में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बैंक निफ्टी निफ्टी का एनालिसिस करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का आपके पास चार्ट लगा हुआ है। तो हम लोग बात करेंगे दोस्तों कि कल के दिन यानी कि मंगलवार के दिन जो है वो बैंक निफ्टी किस तरीके का कामकाज करेगा और क्या सपोर्ट और क्या रेजिस्टेंस आ रहा है वो सारा डिटेल हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों लास्ट तक, ताकि आपको बैंक निफ्टी और इसके बाद हम लोग निफ्टी का भी एनालिसिस करने वाले हैं सेम वीडियो में। तो बने रहिएगा लास्ट तक वीडियो में और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए हमारे चैनल को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे कि आज का जो चार्ट है वो आज मार्केट जो है वो अच्छा काम नहीं किया उतना। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बोला था दोस्तों कि अगर मार्केट गैप अप होता है और इस लाइन के ऊपर निकलता है, यानी कि एकदम हाई पर गैप अप होता है, तब आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको कॉल के लिए बैठना है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट तो कॉल के लिए ऊपर गया था, लेकिन एक साइडवेज आपको मूवमेंट देखने को मिला, यानी कि मार्केट जो है वो इस जोन से, यानी कि आज का जो फर्स्ट कैंडल का जो हाई था उसके ऊपर मार्केट आज निकला ही नहीं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा फर्स्ट कैंडल था, फर्स्ट कैंडल का जो हाई था इसके ऊपर मार्केट यहाँ से निकला ही नहीं, जैसा कि आप यहाँ पे चार्ट में देख रहे हैं। और जो फर्स्ट कैंडल है उसका जो लो है उसके नीचे भी मार्केट यहाँ पर निकलते हुए आपको नहीं दिखाई दिया, यानी कि इस रेंज में मार्केट फंसते हुए दिखा, यहाँ से लेकर के इस रेंज में मार्केट फंसते हुए आपको यहाँ पर दिखा। और जो प्रीमियम है वो आपको डिके ही मिला होगा दोस्तों, जो प्रीमियम है उसमें आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं आया होगा। अगर आप कॉल में भी होंगे या पुट में भी होंगे, दोनों का फाइनली अगर आप प्रीमियम जा करके देखेंगे तो नेगेटिव आपको देखने को मिलेगा। फाइनली क्लोजिंग कहाँ पे आया, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो क्लोजिंग आया है वो आया है यहाँ पे 47,558 का क्लोजिंग है। तो यहाँ पे अगर मार्केट दोस्तों कि अगर मार्केट यहाँ से कल के दिन ऊपर की तरफ जाता है तो सबसे बड़ा यहाँ पे ट्रेड रहेगा दोस्तों कि मार्केट में कल कल का दिन जो रहेगा वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है मार्केट के लिए, बैंक निफ्टी के लिए खास करके। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खुलने के बाद कल ऊपर की तरफ निकलता है और इस चैनल को, इस लाइन को निकलने दीजिएगा दोस्तों, इससे पहले आपको यहाँ पे कॉल में एंट्री नहीं करना है, नहीं तो आपको यहाँ पे नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा जो कि है 47,700 का, ठीक है, 47,720 का जो लेवल है ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आप मार्क करके अपने लैपटॉप में रख लीजिए और मोबाइल में भी आप मार्क कर सकते हैं। इसके ऊपर ही हम लोग यहाँ पे कॉल में एक्टिवेट रहेंगे, कॉल में इंटरेस्टेड रहेंगे, अदरवाइज इसके ऊपर हम लोग यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे, इसके नीचे, ठीक है। इसके ऊपर मार्केट अगर क्लोज कर देता है पाँच मिनट का चार्ट, तब हम लोग यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड रहेंगे, अदरवाइज हम लोग थोड़ा सा और वेट करेंगे। अगर मार्केट गैप अप हो जाता है इस लाइन से ऊपर किसी भी रीजन से, ग्लोबल मार्केट अगर अच्छा रहा आज का, तो कल के दिन जो है वो ग्लोबल मार्केट के कारण यहाँ पे गैप अप मिल सकता है। तो गैप अप के केस में दोस्तों हम लोग मार्केट को जाने देंगे। क्यों जाने देंगे? क्योंकि ऑलरेडी एक यहाँ पे गैप दिख रहा है दोस्तों नीचे की तरफ, एक और बड़ा गैप नहीं मार्केट देगा। मार्केट क्या करेगा कि आपको यहाँ पे बड़ा अगर गैप मिलता है, जैसे कि इस लेवल के आसपास मिलता है, तो अगर मार्केट क्या करेगा कि यहाँ से मार्केट पहले ये जो गैप बनेगा कल के दिन, मंगलवार के दिन, इसको फिल करने का जरूर कोशिश करेगा। तो गैप अप के केस में हम लोग एंट्री नहीं लेंगे, वेट एंड वॉच करेंगे। लेकिन अगर मार्केट फ्लैट खुल करके ऊपर की तरफ चलता है तब हम लोग एंट्री करेंगे, जैसा कि मैंने बोला आपको, ठीक है। और टारगेट क्या हो सकता है? टारगेट हमारा हो सकता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फाइनल टारगेट निकल के आ रहा है वो 48,150 तक का हमारा टारगेट निकल के आ रहा है बैंक निफ्टी में, आसानी से आपको मिलेगा। इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो भी, वो भी हम लोग बात करेंगे इसी वीडियो में। जैसा कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा चार्ट को जूम इन करते हैं दोस्तों और हम लोग चलते हैं बैक साइड, ठीक है, थोड़ा सा पीछे चल के हम लोग देखते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कि मार्केट इस लेवल से मार्केट में बहुत ज़्यादा रिजेक्शन आया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ से भी मार्केट में रिजेक्शन आते हुए आपको दिखा था इस तरीके से, और फाइनली तो ये हमारा ऑल टाइम हाई है। अगर मार्केट इसको टच करता है तो यहाँ से एक वन टाइम रिजेक्शन आएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। मार्केट यहाँ पे ऑलरेडी दो बार आप देख सकते हैं कि मार्केट हाई लगाते हुए दिखा है, एक बार यहाँ पर और एक बार यहाँ पर। तो अभी तीसरा बार भी एक बार रिजेक्शन लेगा तभी इसको ब्रेक करेगा दोस्तों। ऐसे डायरेक्ट एक बार में यहाँ से ब्रेक करके मार्केट ऊपर नहीं जाने वाला है, नया हाई नहीं बनाने वाला है। तो वेट एंड वॉच करिएगा दोस्तों। अगर आप यहाँ पे बाई करते हैं और यहाँ तक आपका टारगेट मिल जाता है तो यहाँ पे आपको सेल करके चलना है। यहाँ पे आपको जो है वो और वेट नहीं करना है कि मार्केट यहाँ से और ऊपर जा सकता है, ऐसा वेट आपको नहीं करना है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा दोस्तों। बने रहिए हमारे वीडियो में, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए तब तक दोस्तों। तो अब यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट में जो है बहुत अच्छा ट्रेंड चल रहा है। नीचे की तरफ से अगर देखेंगे मार्केट में एक ओवरव्यू अगर लेते हैं ओवरऑल, तो यहाँ से अच्छा मार्केट में है कि अप डायरेक्शन में मार्केट चलते हुए आपको दिखाई दे रहा है धीरे धीरे। तो आने वाला समय में ऑल टाइम ब्रेक करेगा। मैंने आपको यहाँ पर भी बोला था कि ऑल टाइम ब्रेक करने का मार्केट नया हाई बनाएगा। यहाँ पे भी मैंने बोला था कि नया हाई बनाएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि हम लोग का जो ट्रेड रहेगा कल के दिन का वो एज इट इज सेम रहेगा, जैसा कि मैंने बताया। सपोर्ट रेजिस्टेंस पे हम लोग काम करते हैं, कोई इंडिकेटर का हेल्प नहीं लेते हैं। तो जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ से अगर मार्केट निकलता है तो इस लेवल तक आपको आसानी से मिलेगा। गैप अप के केस में आप वेट एंड वॉच करिएगा, मार्केट को यहाँ से करेक्शन लेने दीजिएगा थोड़ा। जब तक मार्केट इस जोन में रहेगा तब तक हम लोग कॉल के साइड ही सोचेंगे, और वापस अगर ब्रेक करता है गैप अप होने के बाद करेक्शन लेने के बाद तब हम लोग यहाँ पे कॉल में एंट्री लेंगे। एग्जाम्पल में देख लीजिए दोस्तों कि इस तरीके का फर्स्ट कैंडल बना, सेकंड कैंडल यहाँ बना, ऐसे करके मार्केट थोड़ा सा नीचे आते हुए आपको दिखाई देगा और यहाँ तक आ जाता है। और आज का जो क्लोजिंग है इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तब हम लोग यहाँ पे सोच सकते हैं कॉल के लिए, अदरवाइज कॉल हम लोग नहीं लेंगे गैप अप के केस में। ये चीज ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं हम लोग पुट के साइड। पुट के साइड हमारा एनालिसिस क्या रहेगा कि अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खुल करके और आज का जो ये स्विंग बना था दोस्तों अगर इसको ब्रेक कर देता है तब हम लोग यहाँ पे पुट तुरंत एक्टिवेट करेंगे। इसलिए एक्टिवेट करेंगे क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक बड़ा गैप आपको दिखाई दे रहा है आज के दिन के लिए। तो मार्केट क्या करेगा, बहुत जल्दी बहुत तेजी से इस गैप को फिल करने का कोशिश करेगा और यहाँ से रिवर्सल भी लेने का कोशिश करेगा। पहला कंडीशन ये है दोस्तों कि अगर हम लोग इस लाइन को ब्रेक करते ही अगर यहाँ पे पुट में एंट्री लेते हैं तो ये हमारा टारगेट तो आसानी से आपको मिलेगा, जो कि है 47,187 का। ये टारगेट आपको आसानी से मिलेगा। और इसके बाद अगर मार्केट नीचे आता है तो ये स्विंग आप देख रहे हैं जो बना था यहाँ पे 28 तारीख को, जो ये बना था 28 को, वो यहाँ पे आपको टच करते हुए आसानी से दिखेगा, जो कि है 47,000 का टारगेट। ये 47,000 है, साइकोलॉजी लेवल भी है, मार्केट इस लेवल तक आसानी से आपको आते हुए दिखाई देगा। अगर मार्केट यहाँ से भी ब्रेक करता है तो एक हमारा फाइनल टारगेट जो आ रहा है वो 46,800 तक का टारगेट नीचे की तरफ आ रहा है दोस्तों। ये मार्केट में आसानी से आपको मिलते हुए दिखेगा, लेकिन कब, जब मार्केट इस लेवल को ब्रेक करेगा तब। पहले ही आपको एंट्री नहीं हो जाना है कि सर ने बोला था कि यहाँ पे ब्रेक करेगा ही करेगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। जो टर्म्स एंड कंडीशन मैं देता हूँ उसको फॉलो करिए, तब आपको यहाँ पे पैसा जरूर बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है तो आसानी से आपको इस लेवल तक आसानी से आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। अगर मार्केट में आपको यहाँ पे गैप डाउन मिलता है, किसी भी रीजन से गैप डाउन मिलता है, तो गैप डाउन के केस में आप क्या करिएगा दोस्तों कि मार्केट क्या करेगा, आपको यहाँ पे चकमा दे सकता है। क्या चकमा देगा मैं यहाँ पे आपको क्लियर बताता हूँ। अगर मार्केट गैप डाउन देता है इस लाइन के नीचे, तो मार्केट में क्या करेगा ना कि यहाँ पे मार्केट में ये जो गैप छोटा सा और बच जाएगा। गैप डाउन होने के बाद तो ये मार्केट में इस लेवल तक तो मार्केट फिल कर देगा, यानी कि आधा जो गैप है 50% गैप जो है वो यहाँ पे कल का गैप डाउन से आपका फिल हो जाएगा। तो मार्केट क्या करेगा, एक दो और बड़ा बड़ा कैंडल दे करके और इस गैप को फिल करने की कोशिश करेगा। अगर ऐसा होता है, यानी कि फर्स्ट ट्वेंटी मिनट में अगर मार्केट ने नीचे वाला जो गैप है उसको ये गैप को अगर फिल कर देता है फर्स्ट ट्वेंटी मिनट में, तो सेकेंड जो चांसेस रहेगा दोस्तों यहाँ से रिवर्सल का रहेगा ऊपर की तरफ, और बहुत तेजी से जो है वो जो कल का जो गैप बनेगा उसको भी मार्केट फिल करने की कोशिश करेगा। आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों कि अगर मार्केट गैप डाउन करता है तो यहाँ से मार्केट को छोड़ देना है, पुट में नहीं जाना है। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा मार्केट यहाँ से नीचे आने का कोशिश करके और फिर रिवर्सल ले सकता है, तो इस जगह पे आपको नुकसान हो सकता है, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस लग सकता है अगर आप यहाँ पे कॉल में एंट्री करते हैं गैप डाउन के केस में। तो ये चीज़ को ध्यान दीजिएगा दोस्तों, और हमारे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों, अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रहा है और कहीं से भी आपको लग रहा है कि आप व्हाट्सअप नंबर पे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। 24 आवर व्हाट्सअप ऑन रहता है दोस्तों, 15 मिनट विद इन 15 मिनट आपको रिप्लाई चल आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट जो है वो दोनों एनालिसिस हो चुका है। अब हम लोग चलते हैं वन डे का चार्ट। बैंक निफ्टी का वन डे का चार्ट भी बहुत ज़रूरी है दोस्तों देखना। वन डे का चार्ट हम लोग हर दिन जो है वो एनालिसिस जरूर करते हैं। तो वन डे का चार्ट पे हम लोग आते हैं थोड़ा सा वन डे का चार्ट, तब तक आप लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। मैंने आपको बोला था दोस्तों कि लगातार मैं इस टॉपिक को यहाँ पे डिस्कशन करता हूँ कि मार्केट यहाँ से जब नीचे आ रहा था तो मैंने ये एक डोजी जो बना था इस पर मैंने बोला था कि मार्केट में जो ये गिरावट आ रहा था ये इसमें पॉज लगते हुए दिख गया है। अब मार्केट यहाँ से सस्टेन करके ऊपर की तरफ जाएगा और नया हाई बनाते हुए आपको जरूर दिखेगा। तो मार्केट में नया हाई बन जाएगा दोस्तों। नया हाई हमारा जो है वो इस लेवल तक का है, यानी कि ये कौन सा लेवल हम लोग देख लेते हैं नया हाई का। नया हाई जो है हम लोग का फोर्टी एट thousand six hundred forty का जो है वो नया हाई निकल के आ रहा है। तो यहाँ से मार्केट अगर निकलता है, ये जो हमारा टारगेट था, तो नया हाई की तरफ भी आसानी से यहाँ पे जाते हुए मार्केट आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो अगर मार्केट यहाँ से आप देख सकते हैं कि लगातार जो है एक दो तीन और ये आज का चार कैंडल जो है वो लगातार यहाँ से ग्रीन बनते हुए दिख चुका है, ठीक है। तो अगर कल भी एक ग्रीन कैंडल बनता है और इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि जल्द से जल्द हम लोग जो है वो नया हाई को टच करते हुए आपको यहाँ पे दिखेंगे, ठीक है। ये चीज ध्यान में रखिएगा। आइए इसी वीडियो में हम लोग चलते हैं बैंक निफ्टी का भी चार्ट देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी का जो है वो किस तरीके का चार्ट है और बैंक निफ्टी में क्या हो सकता है और क्या उसका एनालिसिस हो सकता है, ठीक है। बने रहिए हमारे वीडियो में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि हम लोग पहले पाँच मिनट का चार्ट देखते हैं, फिर हम लोग पंद्रह मिनट का, पाँच मिनट एक घंटा का जो है वन आवर का चार्ट देखेंगे, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस, आज भी बैंक निफ्टी जो है, सॉरी निफ्टी जो है वो यहाँ पे साइडवेज रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि गैप अप तो हुआ, गैप अप होने के बाद जो फर्स्ट कैंडल है इसका हाई यहाँ पे भी निफ्टी में भी यहाँ से क्रॉस नहीं हो पाया और जो लो है जरूर यहाँ पे ब्रेक करते हुए आपको दिखा एक दो जगह, लेकिन कंप्लीटली ब्रेक इसको नहीं मानेंगे दोस्तों। और मार्केट एक तरह से आप देखेंगे तो साइडवेज रहा, यानी कि निफ्टी में भी आज पैसा नहीं बना। जो लोग यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड किए थे कॉल, वही लोग यहाँ पे सेल करके यहाँ पे और पैसा बनाए, बाकी लोग नहीं बनाए। क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि निफ्टी में रिजेक्शन कहाँ पे आया है, रिजेक्शन वहीं पर आया है जहाँ पे बहुत बार आ चुका है, यानी कि दो बार यहाँ पे आपको रिजेक्शन देखने को मिला है, एक तो यहाँ पर और एक पहले भी देखने को मिला, और आज भी जो है इसी जोन से आपको यहाँ पे देखिए रिजेक्शन देखने को मिला एग्जैक्ट, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा रेजिस्टेंस का काम कर रहा है दोस्तों। कल के दिन अगर आपको कॉल लेना है तो वेट करिएगा जब तक मार्केट में इस लेवल को क्रॉस नहीं कर जाए, यानी कि ये लेवल क्रॉस करना बहुत जरूरी है। अगर मार्केट इस लेवल को क्रॉस कर जाता है तभी हम लोग यहाँ पे कॉल लेंगे, अदरवाइज कॉल नहीं लेंगे, ठीक है। ये चीज ध्यान में रखिएगा दोस्तों। और हम लोग पुट कब लेंगे, जब मार्केट यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक कर जाए, जो कि आज का लो है। अगर आज का लो ब्रेक करता है तब हम लोग यहाँ पे पुट में एक्टिवेट होंगे। यानी कि ओवरऑल दोस्तों ये ट्रेंड रहेगा यहाँ पे कि अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खुलने के बाद नीचे की तरफ चलता है और आज का जो लो है उसको ब्रेक कर देता है तो ये गैप फिल करने के लिए आएगा, जो कि हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट बनाएंगे इस लेवल तक, ठीक है। सेकंड जो रहेगा ये ट्रेंड लाइन हमारा रुकावट का काम कर सकता है, जैसा कि लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बोला था ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके, वही ट्रेंड लाइन आज भी मैं यहाँ पे ड्रॉ करके रखा हूँ कि इस ट्रेंड लाइन को मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है। अगर मार्केट यहाँ पे वापस आता है इस लाइन को ब्रेक करने के बाद इस लाइन को भी ब्रेक करता है तो यहाँ से कहीं सपोर्ट ले सकता है मार्केट और यहाँ से आपको रिवर्सल देखने को मिल सकता है। तो इस चीज को आपको हल्के में नहीं लेना है दोस्तों, ये बहुत बड़ा बात है, ये ट्रेंड लाइन बहुत अच्छा काम कर सकता है, ठीक है। अगर इसको भी ब्रेक करता है तो हमारा सेकंड टारगेट ये आएगा, जो ये स्विंग है जो कि बाईस हजार दो सौ सत्तर का है हमारा टारगेट। सेकंड टारगेट आपका देखने को मिल जाएगा दोस्तों बाईस हजार एक सौ पंचानवे का, और थर्ड टारगेट भी आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे जो कि है बाईस हज़ार एक सौ का। तो ये दो लेवल तक हम लोग जा सकते हैं दोस्तों आसानी से, आपको इस लेवल तक मार्केट मिल जाएगा, ठीक है। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक कर देता है तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ऑल टाइम हाई से तीन बार, ये तीसरा बार जो है दोस्तों रिजेक्शन आते हुए मार्केट में दिखा है। और एक चीज और यहाँ पे प्लस पॉइंट ये है कि अगर मार्केट इस बार अगर ऊपर की तरफ जाता है तो हाई तोड़ने के बाद अगर ऊपर की तरफ जाता है तो ये लेवल हमारा होगा जो कि है बाईस हज़ार छः सौ। बाईस हज़ार छः सौ का जो लेवल है वो आसानी से आपको यहाँ पे टच करते हुए मार्केट दिखा सकता है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है कि ये लेवल तक मार्केट जा सकता है अगर हाई निकलता है तो, या इससे भी ऊपर जाते हुए आपको दिखाई दे सकता है। बाईस हज़ार छः सौ पचास, सात सौ तक भी आपको मार्केट जा सकता है, क्योंकि इसके ऊपर कोई डेटा अवेलेबल है नहीं, इसके ऊपर पूरा ब्लू स्काई है और मार्केट जो है दोस्तों बहुत ईजिली जो है इसके ऊपर तक मार्केट आसानी से जाते हुए आपको दिखाई दे सकता है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे वन डे का चार्ट पे, ठीक है, कि वन डे का जो है निफ्टी किस तरीके का बिहेव कर रहा है और वन डे का चार्ट कैसा है हमारा, वो हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो आपके सामने ओपन हो चुका है वन डे का चार्ट। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे वन डे का चार्ट में एक डोजी बनते हुए दिखाई दिया, जो कि बहुत ही बुरा सिग्नल है आज के दिन के लिए। यहाँ पे डोजी बनते हुए दिखाई दिया है। जैसा कि आप लास्ट टाइम देखेंगे दोस्तों कि यहाँ पे रेड डोजी बना था और मार्केट में बहुत बड़ा बड़ा कैंडल आपको रेड यहाँ पे देखने को मिला था। लेकिन इस बार थोड़ा सा डोजी तो बना है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं सेम प्लेस पर डोजी बनते हुए आपको दिखाई दिया है। तो ये बहुत थोड़ा सा बुरा संकेत है कि अगर कल का मार्केट, यानी कि कल के दिन बहुत इंपॉर्टेंट है निफ्टी फिफ्टी के लिए दोस्तों, अगर कल के दिन इस डोजी के नीचे रेड कैंडल क्लोज करता है तो आने वाला समय में हम लोग फिर से करेक्शन लेकर के और इस लेवल तक आते हुए आपको दिखाई देंगे, जो कि इस लेवल तक, जो कि बाईस हज़ार दो सौ का लेवल होगा दोस्तों। इस लेवल को आसानी से हम लोग टच करते हुए मार्केट में आने वाले समय में दिखेंगे। अगर इसको भी ब्रेक करता है तो आने वाला समय में हम लोग फिर से जो है बाईस हज़ार तक पहुंचते हुए आपको आसानी से दिखाई दे सकते हैं। तो ये चीज़ अब देखना है दोस्तों कि कल जो है निफ्टी का डिसीजन होगा कि निफ्टी में अब यहाँ से क्या हो सकता है। हो सकता है कि ये जो डोजी बना है ये ग्रीन है, इसका असर ज़्यादा ना हो क्योंकि ये रेड नहीं है। तो अगर ग्रीन डोजी है तो इसका असर नहीं होगा, तो यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल और खड़ा होना चाहिए कल के दिन और यहाँ से मार्केट और नया हाई बनाते हुए भी दिखना चाहिए। तो कल का दिन डिसीजन मेकिंग होगा दोस्तों कि यहाँ से मार्केट और नीचे करेक्शन लेते हुए दिखाई देगा या फिर यहाँ से नया हाई और लंबा लंबा जो है वो लग सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कल के दिन के लिए। और हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले। बहुत लोग वीडियो देख रहे हैं बट लाइक और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं दोस्तों, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब हमारा वीडियो कर दीजिए और आप बने रहिए हमारे वीडियो में। अगर हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.